और इस्लाम में किसी का जिसम का सोधा करना ये जो जहन्नम का आग है लेकिन हमको ऐसा नहीं मिला मेरे साथ एसा ही होते गया और ऐसा ही लोग मिलते गया इसलिए मेरे को नफरत हुआ तो भाइकिसे सुल्मधरण्ग दलों बहुत सारे दल बने हुए हैं. उनके दवाब आपको कैसा सपोर्ट मिला है फिलागे? नहीं मिला है. तो सम्मान जनक सपोर्ट नहीं मिल रहा है? नहीं नहीं मिला है. आप अपने आपको सुरक्षित महसूस कर रही हैं कभी आप और सुरक्षित महसूस कर रही हैं नहीं हम अपने आपको सुरक्षित महसूस नहीं कर रहे हैं सुरक्षित महसूस जै शरी रम और कल तक हम जिस धर्म में थे सर वो मेरा कल था अब हम सनातन धर्म में आगे हैं मेरा जीना मरना इसी में हैं और हम गरब से कहेंगे जो हम हिंदू हैं जै शरी रम जै शिला जब वो लोग हमको देखता है तो हमारे हमारा सोधा करना चाहता जो आपको क्या टेंसने 5-10 जार के लिए हम लोग है ना आप ताइम निकालिये इस तरीका का सवाल करता जब मेरे जनम हुआ दो साल के बाद में दो साल के बाद में वह यहां से जाके दूर से वह फो तलाक माने ही पून पर ही आपका तलाक हो गया था यह पून पर तलाक माना गया है तीन बार तलाक तलाक बोला तलाक हो गया आपका तलाक हो गया मेरा अपने बीबी की बहन तो मेरा भी बहन इस तरीका से वह मेरे साथ गलत करना चाहां तो इस बात को भी जब हम समाज में र जो मुसल्मान जो है बिलकुल गलत है अब तो मारने का धंकी तो हमको मिली रहे तो हम मरने से भी नहीं डड़ता है नहीं दरता है क्योंकि मेरा जिंदगी तो नरग बना ही दिया हैं आधी उसको जानते हैं वह हमको दीदी दीदी बोलता, लेकिन वो मेरे लिए एक customer खुजा है, 5000 वो भी एक मुसल्मान, कल तक हम मुसल्मान, और वो मुसल्मान और वो मेरा customer खुजने वाला मुसल्मान. तो हम जब ये आपके आपको जो अपना दीदी कहता था जिसको आप भाई कहती थी आपके लिए ये 5000 में कस्टुमर खुजाए अब भी हम बहुत ऐसा बात है लेकिन जो हम सब अभी नहीं बता सकते हैं क्योंकि ये यहां से और कुछ दूर से बैट के आपस में समझा होता किया हैं, यह लोग बात धी किया हैं, जो यह ऐसा बात करें, जो समाज का उलंगन कर रही हैं, धरम के खिलाब बोल रही हैं, तो हम लोग भीर बना के इसको यहाई खतम कर देने में फाइदा रहेगा। और दूसरी बात कि इनको कई तरीके से डिरेक्ली इंडिरेक्ली धंकिया भी मिल रही हैं, पहले सोनी जी आपका स्वागत है, कैसी हैं आप, जी सर नमस्ते, मैं ठीक हूँ, आप ठीक हैं, अच्छा आप सनातनी कब बनी थी, यह आपका हो गया, पंदर दिन जैसा, पंदर दि पहले आप सनातनी बनी, जी, उससे पहले आप मुस्लिम थी, जी, तो सनातनी धर्म जो आपने अपनाया है, तो कैसे आपने अपनाया, किसके मोझूदगी में, क्या आपने HDM, DM, किस से परमिशन लिया, क्योंकि मैंने आपका देखा, एक कागज भी आया था मेरे पास, जी, सर, हमारे यहा का HDO सर के पास, हम पेपर दिये थे, उन्होंने एकसेट किये थे पेपर, और उसके बाद हम यहा से सिव मंदिर में जाके, अपना पूजा किये, हवन किये, सनातन धर्म हमको मजबुती दिखाई दिया है, और सनातन धर्म में अवरत का मानसमान भी दिखाई इसलिए हम यह किये हैं और हम कल तक जिस धरम में हम थे और जिस समाज में हम थे बहुत कुछ जहले हैं हम वहां पे और बहुत मुस्किल था मेरा क्यूंकि मेरा तलाक हो चुका था नौदस सल पहले की बात है जी मेरा एक बेटा है सुलसल का उमर का तो तलाक मेरा हो चुका था तो हमारे में तलाक हो जाने के बाद आवरत का मान सम्मान रहे नहीं जाता है जैसे कि यह सब मेरे साथ हुआ है। क्युकि जानना चाहेंगे और हमारे दर्सक भी जानना चाहेंगे ऐसा आपके साथ क्या कुछ हो इसलाम धरम में जो अपनी इसलाम त्याग करके सनातनी धरम अपनाया है? जैसे कि हम पैदा एक मुसल्मान घर में हुए, 32-33 साल भी मेरा उमर है, तो जैसे कि मेरा तलाख होने के बाद में, हमको कभी कोई मुसल्मान भाई हम सबको नहीं बोल रहे हैं, कुछ लोग कोई हमको मदद के लिए नहीं आया, नहीं पूछा, लेकिन जब वो लोग हमको निकालिए, इस तरीका का सवाल करता है, मेरे से, मतलब कि आपके जो स्रीर का वय पार करने की कुछिस की गई है? हाँ, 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 इस तरीका का ही बात होता, तो कई बार हम इस बात को हमारे समाज के कुछ लोग के बीच में रखे थे, धर्म-गरू के पास भी रखे थे, जो ऐसा फ़लाना, फड़ा से पीछ हो जाई है, जैसे कि इस तरीका का सवाल मेरे से किया जाता है, तो हम कई बार अपने धरम गुरु के पास इस बात को रखे भी थे, जो देखिए, ये फ़लाना मेरे को ऐसा सवाल करता है, तो उन लोगों ने बेग्ग्राउंड की हिसाब स से बात किया जाता है, तो एक को बेटा है, जैसे कि मेरा तो कोई नहीं एक बेटा है, आगे पीछे कोई नहीं मेरा, हम तो कपरा बिक्री करते हैं, मेरा किराया का रूम है, तो मेरा क्या उचित फैसला बनता है, तो हमारे समाज में कुछ लोग इस तरीका का फैसला करते है, जिसका भत उसी का लाटी, इस तरीकाटा फैसला मेरे साथ मुँखा ही. आपकी पहली सादी कंव expres aqui? मेरा इस संदी मेरा सुललसल का उमर था, जो मेरा हस्बेन था, फैным मेर वह 22 ता उनका उमर था और pizzas polarization to the King. बिल्कुल गरीब.. इसमें जो आपकी साधी हुई थी, आपकी मर्जी से हुई थी? नहीं, मर्जी मतलब ऐसा है न, सर, जैसे कि हम बहुत गरीब फेमली से हैं, हम लोग छे बहन थे, हम सबसे चोटे थे, और घर का हाला बहुत मुश्किल था हम लोग का चनला, एक ओप खाए तो एक ओप के लिए सोचना पड़ता था, और जिस आदमी से मेरा निकाह हुआ था, बस वो यहां पर आजान देता था, तहाजूद पड़ता था, बहुत अच्छा था, पुछ लोग समाज का बोलती ही, जो यह बहुत अच्छा है, बस इसी हिसाब से मेरा निकाह हुआ था, और आपका पहले पड़ती तलाग दिया था? मेरा एक बेटा हुआ, एक बेटा जनम हुआ, दो साल के बाद में, दो साल के बाद में वो यहां से जाके, दूर से वो फोन में तलाग दिया, और यहां का धरम गुरू लोग बठे हुए तलाग माने ही, फोन पर यह आपका तलाग हो गया था, जे, जे, फोन पर तलाग मान आपने दूसरी शादे भी कि थी? हम इनसे बात करना चाहते हैं, उस जबाना में तो मेरे पास भी फोन नहीं था, और इतना मालूम भी नहीं था, और पढ़े लिखी हम बिलकुल नहीं हैं, बहुत मुस्किल से सबीना बेगम लिखना सिखाता हिंदी में, आप सोनी सिंग बार बार लिख रहे हैं, हम पोसिस कर हम बिलकुल पढ़े लिखे नहीं हैं, कोई बात नहीं, आपने जो पहली साधी की, उसके बाद आपको तलाक मिल गया, तलाक मिलने के बाद, दूसरी साधी अपने, पहले तलाक मिलने के बाद, हम 6-7 सन बहुत मुस्किल से अपने बच्चे को लेके चल रहा था, तो हमारे इहां का समाज का एक ऐसा गिरा हुआ हिंसान है, बरा मंगर मच बैठा हुआ है, वो मेरे से बहन का रिस्ता लगाया, और उसकी बीबी से भी मेरा बहन का रिस्ता, तो आप मेरी बीबी की बहन तो मेरा भी बहन इस तरीका से वो मेरे साथ गलत करना चाहां, तो इस बात को भ डिकिन मेरे मेरे सबस्क्राइब। गलती हुआ, इन दोनों के पास बात नहीं रखके पडशासन के पास जाना चाहिए था। हमको लगा कि मुसल्मान में सब जूट नहीं होता है, और सारे मुसल्मान को हम गलत नहीं कह सकते हैं और नहीं भी बोलएंगे क्यों कि लोह जो मुस्लमान हो बेविकोल गलत हैं अब तो मरनें का धमकी तो हमको मिली रहATE है तो तो हम मरने से भी नहीं ड़ड़ता है वारना चाहे भी तो तो हमको मार सकता है क्योंकि मेरा जिंदगी तो नरक बना ही दिया है लोग ऐसा क्या कुछ हुआ था आपके साथ और आपके धरम में ऐसा क्या कुछ हुआ था आपके साथ आपके लोगों ने इसा क्या कुछ किया था कि आप इसलाम धरम त्यागने के नोबत पर आ गई सर जैसे कि ये जो आदमी था, तो मेरी वाइप की बहन, मेरी बहन जो करके ये गलती करना चाहा, मेरे बिलकुल अच्छा नहीं लगा, इस बात को हम मदर्सा के धरम गुरू के पास रखा, जो जमात तेहां से भेशते हैं, ठीकादार है जो भाईजान, हम देखें, ये तो बह अबनार हम पॉले कि हम लोग बात करेंगे, लेगिन इन लोग बात नहीं किया, वो इंसा नहीं है चला गया, उसके बाद में घृरा दिन अज़ाया, प्रू मेरे बात आप लोगों ने नहीं किया, तो फिर तो जो छो बात नहीं हें गया, ये मेरे दिल में news तकलीफ था ही क्योंकि हम तो कल तक मुसल्मान थे और जबकि मुसल्मान लोगों का कहना है कि गला पर तलवार हो तो जूट उसी वक्त बोलना है जान बचाने के लिए लेकिन हम ऐसा नहीं पाया कुछ लोगों के बीच ऐसा नहीं पाया तो मेरे दिल में बहुत तकलीफ सब्सक्राइब करा लिए सब्सक्राइब आपके लिए ही पांच हजार में कस्टुमर खुजा है, सरे लिक सब्सक्राइब के लिए, जे, जे, तो वो कस्टुमर को जो खुजा है, वो आदमी मेरे को फोन किया, बोला, असलाम आलेकूं, हम बोले, वालेकूं, असलाम, बताइए क्या बात है, तो उनका मेरे पास साबू है, सर, हम आपको भेज़ देंगे, उन्होंने बोला, जो ये फलाना आदमी नंबर दिया, और हम आपको पांच से जार दे सकते हैं, आप मेरे को एक दो घंटा टाइम दो, तो हम बोला, आपने सलाम देकी, ये सवाल क्यों किया, हम मुसल्मान है, मेरा एक बेटा है, और हम बिल्कुल ऐसा करता नहीं, हम ऐसा अवरत है नहीं, आपको किसने नंबर दिया, किसने बोला, तो उनका वो नाम भी बताया, बताने, ये सच है सर, हम जोट नहीं बोलेंगे, आपको बेज़ देंगे, और अब भी हम बहुत ऐसा बात है, लेकिन जो हम सब को अभी नहीं बत क्योνकि मेरा एक पोत तक भी commitment का थिकी रहे हैं जो अच्डम के कि गुष स्प्सक्राइब भी अग्हें यहांग जयाया जी इस को इसंदि ए आसको कुछ दूर्या, लुट्युक्राइब nella झाल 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 झाल